मरे हुए व्यक्ति की तस्वीर माला चढ़ाई जाती है, मरे हुए व्यक्ति को ही भोग लगाया जाता है। तो उन्होंने यानी आम आदमी पार्टी के लोगों ने ये निश्चय समझ लिया है कि केजरीवाल तो मर गया, केजरीवाल तो गयो।
केजरीवाल से बेशरम आदमी मुझे नहीं लगता पूरे हिंदुस्तान में क्या दुनिया में भी है।
कि आपने बहुत पागल बना लिया दिल्ली की जनता को झूठे वादे कर करके, कभी पानी, बिजली, ये वो हर चीज़।
फोटो को खिलाने का क्या मतलब बनता है लड्डू? जिंदा लोग को खिलाया जाता, मुर्दे लोग को थोड़ी खिलाया जाता।
बुरा हाल किया है, शराब की नगरी बना दी इसको, क्वार्टर के साथ क्वार्टर फ्री, कितनी माताओं बहनों का सुहाग उजाड़ दिया।
तो भैया अब मजे से पूरी जिंदगी भर फ्री का ही खाना खाना जेल में। अब अब आपको कोई खर्चा पैसा भी नहीं करना, ना एसी का ना वेसी का ना खाने का, आप सब कुछ जो है ना आपको जेल में मिलेगा।
लोकसभा चुनाव का परिणाम आ चुका है। राजधानी दिल्ली की अगर बात करो तो यहाँ सातों सीटों पर BJP का कब्जा बरकरार बना हुआ है। वहीं आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन को यहाँ करारी शिकस्त मिल चुकी है। उसके बाद भी ऐसे वीडियो सामने आ रहे हैं जहाँ आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता और विधायक मिठाई बांट रहे हैं और केजरीवाल को पोस्टर में लड्डू खिलाते हुए नजर आ रहे हैं। इस बारे में दिल्ली की जनता क्या सोचती है, आइए जानने की कोशिश करते हैं। भाई साहब, एक दिल्ली में BJP सातों सीटों पर जीत हासिल की है, उसके बाद आम आदमी पार्टी के विधायक केजरीवाल जी को पोस्टर पर लड्डू खिलाते नजर आ रहे हैं, मिठाई बांट रहे हैं, इस बारे में आप क्या सोचते हैं?
हाँ जी सर, गौरव भारद्वाज जी, इस बारे में मैं सोचता हूँ कि हमारे जो हिंदू परंपरा है उसमें फ़ोटो को जो मिठाई खिला जा खिलाई जाती है वो मरे हुए आदमी की फ़ोटो को मिठाई खिलाई जाती है, ना कि किसी जिंदे आदमी की फ़ोटो को मिठाई खिलाई जाए। नंबर एक। नंबर दो, केजरीवाल से बेशरम आदमी मुझे नहीं लगता पूरे हिंदुस्तान में क्या दुनिया में भी है। अभी दो तारीख को उन्होंने तिहाड़ जेल में सरेंडर किया था, उसमें उन्होंने बोला कि मैं वो हूँ चंद्रशेखर आज़ाद, मैं लौट के आऊँगा। बड़े बड़े भाषण दिए। चंद्रशेखर आज़ाद चोरी के जुल्म में जेल में थोड़े गया था, वो आज़ादी की लड़ाई के लिए गया था जेल में, और ये चोरी के जुल्म में जा रहे जेल में। इसका इतिहास रहा, हर जगह से भागा। पहले टाटा में नौकरी करी, वहाँ से भागा, फिर I R S R बना, वहाँ से भागा, अब दिल्ली से भागने वाला अगले पच्चीस के इलेक्शन में।
आज जिस प्रकार से केजरीवाल का दिल्ली के अंदर सुपड़ा साफ हुआ है, दिल्ली की जनता ने किस प्रकार से नकार दिया है केजरीवाल को, ये बता दिया। और आज ही नहीं, तीन बार लोकसभा चुनाव हुए हैं, तीनों बार सातों सीटें अच्छे मतों से भारतीय जनता पार्टी जीती है और केजरीवाल के लिए नकारा है। इस बाढ़ से तो पच्चीस हजार वोट भाजपा को मिले हैं और केजरीवाल के लिए ना के बराबर वोट मिले हैं। वो भी कांग्रेस दोनों ने मिलके जब लड़ा, जब यहाँ से छप्पन के छप्पन बूथ यहाँ से जीते भारतीय जनता पार्टी ने। ये देखिए नाला है, इसके नीचे रोड जा रहा है, इसके नीचे एक नाला जा रहा है जो दिल्ली जल बोर्ड का नाला है। कई बार मैं पत्र लिख चुका यहाँ के निगम पार्षद, यहाँ के जनता के आरडब्ल्यू के प्रधान, सभी ने कितने पत्र लिखे है, लेकिन इस पर जू नहीं रहेंगी है। यहाँ के कुलदीप जी आए, उनके विधायक रोहित मेहरोलिया कई बार आए हैं, इस नाले को बनवाने के लिए कमिटमेंट कर गए हैं। आज वहाँ पर रोड ये वो गेट बनवा रहे हैं, दरवाजे, जिनका कोई यूज नहीं है। जनता को उसका क्या फ़ायदा होगा भाई? जनता उससे निकल रही है, वैसे भी निकल रही है, गेट के नीचे से निकल जाएगी, जबकि वाहन वहाँ से उन अवरोधक बन रहा है वो नाला, वो जो गेट है। तो यहाँ पर इस रोड की और नालियों का बुरा हाल है। पानी का यहाँ पर इतना गंदा पानी आता है, पहली बात तो आता ही नहीं है पानी, आता है तो बहुत गंदा आता है। तो मैं दिल्ली के लिए, केजरीवाल के लिए बस यही कहना चाहूँगा, जिस प्रकार से दिल्ली का उन्होंने बुरा हाल किया है, शराब की नगरी बना दी इसको, क्वार्टर के साथ क्वार्टर फ्री, कितनी माताओं बहनों का सुहाग उजाड़ दिया, कितने बहनों का भाई बिछुड़ गया, कितने बाप का बेटा, कितने बेटे के बाप बिछुड़ गए यहाँ से। ये शराब कितनों को ले बैठी इसकी, और वही उसके पाप की सज़ा आज केजरीवाल जी भुगत रहे हैं, जो आज जेल में पड़े हुए हैं। और दिल्ली के लिए मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि दिल्ली का कुछ नहीं बिगाड़ा, दुश्मन की तलवारों ने दिल्ली को बर्बाद किया है केजरीवाल जैसे गद्दारों ने।
मैडम, आपको क्या लगता है कि हार के बाद भी जश्न मनाया जा रहा है और लड्डू बांटे जा रहे हैं, पोस्टर में लड्डू खिलाए जा रहे हैं, क्या लगता है आपको?
तो इससे आप सीधे से सीधे सीधे उनके दिमागी संतुलन का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो लोग किस तरीके से, क्योंकि वो जानते हैं कि हम कितने भी कम उस पे आए हैं, लेकिन हम वही चोर चोर मौसे मौसेरे भाई हैं। वो सोच रहे हैं कि हम आपस में, बोलते हैं ना, एक बैक बेंचर जो होता है ना, तो बैक बेंचर सोचता है कि भाई पासिंग नंबर ही मेरे किसी तरह से आ जाए तो कम से कम मम्मी के चप्पलों से बच जाऊंगा। तो वही हाल है इस बार इन लोगों का। गठबंधन के बावजूद इन लोगों ने इतना जोर लगा दिया, सब कर दिया, उसके बावजूद ये नहीं आ पाए। तो ये जनता ने खुद ही मुंह तोड़ जवाब दिया है कि हम आप आपको आने ही नहीं देंगे इस बार, क्योंकि आपने बहुत पागल बना लिया दिल्ली की जनता को, झूठे वादे कर करके, कभी पानी, बिजली, ये वो हर चीज़ करके उन्होंने पागल बना लिया।
केजरीवाल को पोस्टर में लड्डू खिला रहे हैं उनके विधायक।
तो <laughs> केजरीवाल को लड्डू खिला रहे हैं तो आप आ, मतलब उन, मैं कह तो रही हूँ उनके दिमागी संतुलन का आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि वो हार की वजह से पागल हो चुके हैं। एक इंसान जीत की खुशी में थोड़ा सा बावरा हो जाता है, तो वो हार की वजह से बावरे हो चुके हैं।
दिल्ली की दिल्ली की जनता क्यों नकार रही है केजरीवाल को?
दिल्ली की जनता नकारेगी क्योंकि उन्होंने दिल्ली को दिया क्या है? दिल्ली को झूठे वादे दिए हैं। यमुना, हर बार उनका एक मेन टॉपिक रहता था यमुना नदी को साफ करने का। यमुना नदी की हालत देखिए आप जाके। उन्होंने तो कहा था यमुना नदी को मैं ऐसा बना दूंगा कि यहाँ पे पिकनिक स्पॉट बन जाएगा, लोग आएंगे अपने बच्चों के साथ, परिवार के साथ आएंगे और यहाँ पे बैठ के पिकनिक मनाएंगे, इतना साफ सुथरी होगी यमुना नदी। यमुना नदी का आप हाल देखिए जाके कि क्या हाल है। वहाँ से लोग जब गाड़ियों से गुजरते हैं तो अपना मुंह दबा के गुजरते हैं।
देखिए, सबसे पहली बात तो यही है कि उन्हें उम्मीद नहीं थी कि जनता उनकी झूठी बातों को समझ जाएगी। उन्हें उम्मीद नहीं था कि हम ऐसा भी हो सकता है कि जनता समझ जाए कि फ्री में जो हमें ये पानी दे रहा है, ये बिजली दे रहा है, ये एक लॉलीपॉप है और ये फ्री के देने के चक्कर में अपना शीश महल बना लिया। तो ये बातें अब जनता को समझ में आ चुकी है कि ये शीश महल बना रहा है और ये पानी के नाम पे, बिजली के नाम पे, बिजली तो ऐसे तो कह दिए दो सौ यूनिट फ्री है और आने को बिजली इतनी इतनी आ रही है, पानी कह दिया कि फ्री है, नाली के पानी घर पे उठा के दे रहे हैं और बीमारियां हो रही है तो यहाँ मेडिकल स्टोर्स पे जाइए, उनके जितने सारे उन्होंने खोल रखे गए हैं, मोहल्ला क्लिनिक है, कहीं आपको ना डॉक्टर मिलने वाला है ना आपको दवाइयाँ मिलने वाली है। तो ये चीज़ें अब जनता ने देख लिया है और इसीलिए उनको नकारा गया है। और लड्डू खिलाने की रही बात, तो वो अब क्या करें, शॉर्टेड माइंडेड है ना, माइंड शॉर्ट हो चुका है। वो आगे के लिए जश्न मना रहे हैं कि मोदी जी हमेशा के लिए गए, अब आएंगे नहीं, मोदी जी को पहले खिला दे कि गए तो गए, अब आएंगे नहीं, इसलिए लड्डू खिलाई जा रही है उन्हें।
केजरीवाल जी को लड्डू खिला रहे हैं।
हाँ, केजरीवाल जी को, कि वो भैया डायबिटीज़ पेशेंट है ना, जेल में तो मिलने वाला है नहीं, तो शायद लोग वहीं खिला के तसल्ली कर रहे हैं अपना कि यहीं खिला देते पोस्टरों में ही।
फोटो को खिलाने का क्या मतलब बनता है लड्डू? जिंदा लोग को खिलाया जाता है, मुर्दे लोग को थोड़ी खिलाया जाता है। उन्होंने तो मुर्दे लोग को खिला दिया लग रहा है, ऐसे फोटो को खिला रहे हैं, लड्डू खिला रहे हैं दिखा के कि हम लड्डू खिला रहे हैं, खुशी मना रहे हैं जेल में। बाहर में तो खुशी मिल नहीं सकती है उनको। अब जनता ने तो सारे जनता लोगों ने मिलके BJP को ला दिया यहाँ पे।
सातों सीटें BJP की आई हैं। ऐसा ऐसा क्या है कि दिल्ली की जनता ने उन्हें वोट नहीं दिया?
धोखा दिया है, बहुत धोखा दिया है उन्होंने, सबको धोखा। पानी की टैंकर ला के एक एक टैंकर के पीछे लाखों लाखों लोग लड़ते हैं वहाँ पे। वो पानी पीने लायक तो है नहीं, पी सकते हैं कोई पानी जिसमें कोई पैर मार रहा, कोई हाथ मार रहा, किसी को नसीब हुआ दो चार लोटा पानी, उस वो भी नसीब घर पे अच्छा पानी नहीं ले जा सकते। वो पानी पी के बीमार पड़ना है, सारे बच्चे बीमार पड़ रहे हैं वो पानी पी के। पहली पान, पानी दे नहीं रहे हैं।
वो तो फ्री फ्री पानी दे रही है ना दिल्ली सरकार, ऐसा सरकार का दावा है।
वो तो उनका भूल है कि फ्री दे रहे हैं, जो जनता का ही लूट रहे हैं, जनता को ही दे रहे हैं, कह रहे हैं, वो भी सही नहीं दे रहे हैं। जनता से लूट के दे रहे हो तो सही तो दो, सही नहीं दे रहे हैं।
केजरीवाल जो जेल में गया ना, उसकी खुशी में लड्डू बट रहे हैं।
पानी पानी बिजली सब फ्री दे रहे हैं वो, उसके बाद भी दिल्ली की जनता क्यों नकार रही है केजरीवाल को?
बिल डबल आ रही हैं। केजरीवाल झूठ बोलता है इन बातों में, दुनिया को पागल बना रहा है।
किस चीज़ से बोझ दें बताइए ना, कुछ तो होना चाहिए उनको ना समझाने के लिए अपने माइंड को। तसल्ली रख रहे हैं कि चलो हम इसी से तसल्ली रख लीजिए, लेकिन दिल्ली की जनता इतनी ऊब गई थी, इतनी ऊब गई थी कि इस बार तो जान लीजिए कोई दुविधा ही नहीं था कि हाँ केजरीवाल जो है जवाब कैसे देगी जो है।
जनता जवाब कैसे देगी?
अच्छा, वो तो कहते हैं कि बिजली पानी वगैरह फ्री दे रही सरकार, बहुत अच्छा कर रही है जनता के लिए, तो आ, महिलाएं क्यों नहीं वोट कर रही हैं उनको? सीट सातों सातों सीटों सातों सीटों पर उनकी हार हुई है, महिलाएं क्यों नहीं वोट दे रही केजरीवाल को?
कैसे देंगी बताइए न, क्या सोच के देंगी?
क्या समझ के देंगी? पानी कितना गंदा आ रहा है।
महिलाओं के लिए किया क्या है केजरीवाल ने?
महिलाओं के लिए उन्होंने किया क्या है? महिलाओं के लिए यही किया है कि आदमी लोग जा रहे हैं बाहर, एक पर एक फ्री लेके आ रहे हैं।
कुछ नहीं किया महिलाओं के लिए।
हैं? तंग आ गई महिलाएं जो भैया, इस बार तो एकजुट हो गई कि केजरीवाल को तो हटाना ही हटाना है दिल्ली से।
वो तो गलत कर रहे हैं ना, कोई काम तो करना नहीं है केजरीवाल जी को। ये रोड के लिए दस बार बोला होगा, वहाँ पे एमएलए के पास कई बार गए होंगे, लेकिन कह देते हैं ये जल बोर्ड का नाला। अरे जल बोर्ड के नाले दिल्ली में कितनी जगह बने हुए हैं, कोई जगह ऐसी थोड़ी है। ये पचास साल से हम देख रहे हैं अशोक नगर में, चौ चौरासी पचासी से ही हम इधर रह रहे हैं, कोई काम करा है इधर?
वो केजरीवाल केजरीवाल जी तो कह रहे हैं कि अच्छा काम कर रहे हैं, सर बिजली पानी फ्री है सब कुछ।
बिजली पानी फ्री से कोई मतलब नहीं होता, हमें तो आदत पड़ गई फ्री की। काम तो कुछ कर ही ना रहे, क्या काम करा है उन्होंने बताओ? केजरीवाल ने कोई काम करा है?
हमारे भारतीय परंपरा में मरे हुए व्यक्ति के ऊपर तो माला चढ़ाया, तस्वीर पर मरे हुए व्यक्ति की तस्वीर पर माला चढ़ाया जाती है, मरे हुए व्यक्ति को ही भोग लगाया जाता है। तो उन्होंने यानी आम आदमी पार्टी के लोगों ने ये निश्चय समझ लिया है कि केजरीवाल तो मर गया, केजरीवाल तो गयो, यानी पहली बात की पार्टी खत्म तो केजरीवाल खत्म, पहली बात तो। दूसरी बात यह है कि ये सब इस तरह की दुनिया, ये अंधभक्ति की एक पराकाष्ठा है। वो दिखा रहे हैं कि हम कितने अंधभक्त हैं। सर हम जो आपके अंधभक्त हैं, अगली बार टिकट हमको ही देना। ये जो कार्यकर्ता लोग दूसरी चीज़ ये दिखाना चाह रहे हैं। तीसरी चीज़ ये दिखाना चाह रहे हैं कि हम जो है बेशक हार गए हैं, लेकिन फिर भी हम केजरीवाल के अंधभक्त हैं, अंधभक्त ही रहेंगे। तो ये जो अंधभक्ति है ना, ये तो होगी इनकी यहाँ पर ख़त्म। दूसरी बात रही जी अब आपकी फ्री वाली की, तो इनको तो फ्री की, फ्री का पानी, फ्री की बिजली, फ्री का ये, तो भैया अब मज़े से पूरी ज़िंदगी भर फ्री का ही खाना खाना जेल में। अब अब आपको कोई खर्चा पैसा भी नहीं करना, ना एसी का ना वैसी का ना खाने का, आप सब कुछ जो है ना आपको जेल में मिलेगा, खाना भी फ्री मिलेगा केजरीवाल जी को, क्योंकि उन्हें आदत पड़ी हुई है केजरीवाल जी को फ्री की फ्री की। तो अब हमारी जनता ने भी कह दिया है कि केजरीवाल जी आपको हम फ्री का खाना भी देंगे, आप जाइए जेल में। उन्होंने एक बात कही थी मैंने हर जगह कि भाइयों बहनों, अगर आप सातों सीटों दिल्ली में हमें जिता दोगे तो तुम्हारा भी ये बेटा फिर लौट के आ जाएगा, जेल में नहीं रहेगा, लौट के जल्दी आ जाएगा। जनता ने दिखा बता दिया कि भैया तेरी हमें ज़रूरत नहीं है, अब तू जेल में जा और सातों सीटें हम BJP को जिताएंगे। अगर तुझे जिता दिया एक आध सीट तो तू फिर लौट के आ जाएगा और फिर इस तरह के भ्रष्टाचार करेगा। भ्रष्टाचारियों की हमें ज़रूरत नहीं है, तू भैया जा जेल में फ्री का खा।
वो जो वादा करते हैं उस वादे पर कभी भी खरे नहीं उतरते। वो अपने को बहुत बड़े ईमानदार साबित करते हैं कि बहुत बड़ा ईमानदार हूँ, और जितनी उन्होंने ईमानदारी साबित करी उनके प्रति उतना ही वो सबूत आए कि तुम ईमानदार नहीं हो। आपका क्वेश्चन था पहला कि लड्डू क्यों खिलाया जाता है, उनको फो, फोटो पर खिलाया जा रहा है।
तो उनके कार्यकर्ताओं ने ये सोचा है कि केजरीवाल जी बहुत लंबे समय तक जेल में रहेंगे, उनका शुगर लेवल ठीक रहे, इसलिए उनको लड्डू खिला रहे हैं और कि ताकि जेल में वो आराम से रह सकें, इसलिए लड्डू खिलाया जा रहा है। वो फोटो पर खिला लें चाहे अंदर खिला लें, उनके शुगर लेवल ठीक रखें, क्योंकि बदनाम करते हैं कि मेरे को डायबिटीज़ हो गई, मेरे को खाना ठीक नहीं है, तो इसलिए लड्डू दिया जाएगा कि तुम्हारी लेवल हाँ ठीक रहे।
उनकी कोई भी बात है, कोई सच नहीं है, सब झूठ बोलते हैं। पहले वो कहते थे हमें कोई सिक्योरिटी नहीं चाहिए, सिक्योरिटी ली, पानी का लालच दिया, पानी दिया, पर वो पानी बिल्कुल वेस्ट है, टैंक का पानी आता है। और किसी प्रकार का डेवलपमेंट तो करा ही नहीं है दिल्ली के अंदर। बस डेवलपमेंट युवाओं को बिगाड़ने के लिए करा है, एक के साथ एक दारू फ्री दे दी, दूर दूर का लालच, और कुछ नहीं।
तो निश्चित तौर पर देख लिया होगा कि दिल्ली की जनता क्या कह रही है और दिल्ली की जनता का क्या विचार है, क्यों केजरीवाल को नकारा और क्यों BJP का साथ दिया। फिलहाल ऐसी खबरों के लिए बने रहिए Panchjanya के साथ।